Hey guys, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। ऑल ऑफ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन प्रेस कर लीजिए। तो आज अपने बात करने वाले SBI PO PRELIMS की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। मोस्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो जो लगभग हर एग्जाम के बाद आता है, और हमारा जो इस वीडियो के अंदर प्रेडिक्शन रहता है वो कहीं ना कहीं कट ऑफ के आसपास ही रहता है, यानी दो या तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, पर ज़्यादा डिफरेंस जो है वो देखने को नहीं मिलता कट ऑफ में। तो इस बार भी उम्मीद करते हैं कि SBI PO PRELIMS की कट ऑफ भी कुछ इसी के अराउंड रहे, तो ये डेटा भी मेंटेन रहेगा और आप लोगों का जो बिलीव है वो भी बना रहेगा। तो सेप अटैम्प्ट की भी बात करेंगे इस वीडियो में, क्योंकि दो दिन का एग्जाम हो चुका है, अब बहुत कम बच्चे ही हैं जो सताईस को एग्जाम है जिनका। तो दो दिनों के हिसाब से अगर एग्जाम की एनालिसिस की जाए तो कहीं ना कहीं हम कट ऑफ को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, पर कुछ एक जगह से जो डेटा मिला है उनके हिसाब से कट ऑफ को प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। पर कुछ एक स्टूडेंट ने अच्छा रिव्यू दिया है, एक एग्जैक्ट और सही रिव्यू दिया है, तो उस बेस पे हम जो वो कट ऑफ का डिसीजन कहीं ना कहीं कर सकते हैं। अब बात करें अपने दो दिन एग्जाम हुआ बीस और इक्कीस को। बीस को जो एग्ज़ाम था वो कहीं ना कहीं जो फर्स्ट शिफ्ट थी या सेकंड शिफ्ट थी वो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत ईजी बोल सकते हैं उनको कंपेयर टू जो इक्कीस को अपना एग्ज़ाम हुआ था। इक्कीस में भी फर्स्ट शिफ्ट को मान सकते हैं कि इजी, और बाकी की शिफ्टों में अगर देखें तो क्वांट का लेवल जो वो बढ़ा दिया गया है। क्वांट का लेवल वास्तव में बढ़ा दिया गया है, क्योंकि क्वांट अगर बीस मिनट के अंदर आप लोगों को पता है कि अगर वहाँ पे अपने को कैलकुलेशन वगैरह या कैलकुलेटिव या लेंथ ही चीज़ें डाल दी जाएगी तो वो चीज़ें बीस मिनट के अंदर सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपने कितनी भी प्रैक्टिस कर रखी है, कितने भी मॉक्स लगा रखे हैं, पर बीस मिनट के अंदर अगर आप लोगों को मेंस वाले डी आई डाले जा रहे हैं तो वो करना भी मुश्किल हो जाएगा। अब रॉन्ग नंबर सीरीज़ के जो पैटर्न्स है वो भी कहीं ना कहीं अगर टफ है तो उनमें भी टाइम लगेगा आप लोगों को। और क्वांट जो अपना अर्थमेटिक का क्वेश्चन है वो मोस्टली अगर आपने देखे मॉडरेट लेवल का होता है तो एक मिनट तो उसमें टाइम कम से कम लगता ही लगता है, और दस क्वेश्चन आ रहे हैं तो दस मिनट आप लोगों के वहाँ पर लग जाएंगे। और कुछ एक क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें टाइम लग रहा है तो कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं टाइम लग रहा है, तो उस वजह से जो एग्जाम जो है वो कहीं ना कहीं लेंथ ही बन गया। और रीजनिंग सेक्शन की बात करूँ, वहाँ पे पजल्स वगैरह ट्रिकी आ रहे हैं। अब हार्ड नहीं है वो, लेंथ ही नहीं है पजल्स, पर ट्रिकी है, यानी तीन या चार पॉसिबिलिटी उसकी बन रही है, उसमें से एक पॉसिबिलिटी उठा के और पजल कहीं ना कहीं बन रहा है, और क्वेश्चंस को थोड़ा सा घुमा के पूछा जा रहा है। अब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे पजल्स के अंदर भी, जैसे कि राम के दाएं दूसरे स्थान पे कौन बैठा है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं है, उनको घुमाया जा रहा है क्वेश्चन को कि राम के दाएं दूसरे स्थान पे श्याम बैठा है, तो उसको घुमा के पूछ रहा है वो कंडीशन को कि उसके बाएं दूसरे स्थान पे बैठा है, उसके दाएं तीसरे स्थान पे बैठा है, इस तरह से घुमा रहा है क्वेश्चन को। उनमें टाइम लग रहा है क्वेश्चन में। और डीआई के क्वेश्चन है उनमें भी कैलकुलेशन करा रहा है कहीं ना कहीं, यानी चार अगर पांच एलिमेंट दिए हुए हैं तो तीन का एक साइड पूछ रहा है एवरेज, उसके बाद तीन का एक साइड एवरेज पूछ रहा है, फिर इनका कहीं ना कहीं अनुपात पूछ रहा होगा। तो इनमें टाइम कहीं ना कहीं लगता है अगर आप लोगों को कैलकुलेशन आगे पीछे करना पड़ रहा है।
इसके अलावा अगर बात करें इंग्लिश सेक्शन की, इंग्लिश सेक्शन में अगर वोकेबुलरी के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं तो वो शिफ्ट मॉडरेट होगी कहीं ना कहीं, और जहाँ पे कुछ शिफ्ट ईजी भी है कुछ मॉडरेट भी है। तो ओवरऑल अगर बात की जाए एसबीआई की दो दिन के एग्जाम की, तो कहीं ना कहीं ईजी मिला है, कहीं मॉडरेट मिला है, तो अपने मान के चलें कि एग्जाम कहीं ना कहीं मॉडरेट ही है। तो मॉडरेट एग्जाम की श्रेणी में रखेंगे एस बी को अपने, और ये उम्मीद करते हैं कि एस बी बड़ा एग्जाम है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं मॉडरेट चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलनी चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा एग्जाम है तो उसमें अगर कंपटीशन ज़्यादा है, उसको अगर कहीं ना कहीं कम करना है तो एग्जाम को तो उनको मॉडरेट रखना ही पड़ेगा। अब बात करते हैं अपने एक्सपेक्टेड कट ऑफ की और सेफ अटैम्प्ट की। चलिए अपने सेफ अटैम्प्ट के बारे में बात कर लेते हैं एक बार। सेफ अटैम्प्ट की अगर बात करें तो किन्हें जिन भी स्टूडेंट ने 65 से सेवेंटी फाइव के बीच में जिनके अटैम्प्ट्स हैं, अब सेवेंटी प्लस तो बहुत कम बच्चे हैं जिनके अटैम्प्ट है, पर सिक्सटी फाइव एक लोएस्ट नंबर है। सिक्सटी फाइव से सेवेंटी फाइव के बीच अगर किन्हीं के अटैम्प्ट है तो बहुत अच्छे अटैम्प्ट है। अब कोई बोलेगा सर मेरे तो फिफ्टी एट अटैम्प्ट है, क्या मेरा कहीं के प्रीलिम्स नहीं होगा? फिफ्टी एट अटैम्प्ट है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आपकी है मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश के अंदर, डेफिनेटली आप मेंस के लिए जाने वाले हो, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है, ये बात ध्यान रखना। एक टर्म है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी की, अगर वो है फिर कोई दिक्कत नहीं है। फिफ्टी एट अटैम्प्ट है, फिफ्टी सेवन अटैम्प्ट है, आप डेफिनेटली मेंस के लिए जाने वाले हो। पर जिनके अटैम्प्ट सिक्सटी फाइव से सेवेंटी फाइव एवरेज स्टूडेंट्स के अटैम्प्ट है तो ये अच्छे अटैम्प्ट है उन लोगों के, क्योंकि इनमें कहीं ना कहीं उनके इंग्लिश के अंदर पंद्रह या बीस अटैम्प्ट होंगे, बाकी मैथ्स और रीजनिंग के अंदर होंगे, तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे जो वो स्कोर बूस्ट होगा। अब बात करते हैं हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। देखिए लास्ट ईयर की, लास्ट ईयर से लास्ट ईयर 2019 की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे जो कट ऑफ रहा था वो कट ऑफ रहा था आपका 71, क्योंकि वहाँ पे पेपर बहुत ईजी था। वहाँ पे पेपर के अंदर लोगों का अटैम्प्ट 85, 90, 90 तक अटैम्प्ट हो रहे थे, पिचासी अटैम्प्ट हो रहे थे, पिचानवे तक जा रहे थे लोग, तो उसलिए वहाँ पे कट ऑफ 70 बन गया। वैकेंसी वही है 2000 हर, हर साल में, पर 2020 की कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ, पेपर थोड़ा सा मॉडरेट है और ईजी लेवल का था, फिर भी कट ऑफ जो वो 58 गई थी। 58 लास्ट ईयर की कट ऑफ है, उससे पहले साल की कट ऑफ 71 है। तो इस साल जो कट ऑफ रहेगी, क्योंकि वैकेंसी वही 2000 है, पेपर थोड़ा सा टफ आया है इस साल, और सत्ताईस को हो सकता है और भी टफ आ जाए एग्जाम का, कोई पता नहीं है। अगर इजी भी आएगा सत्ताईस को तो भी नॉर्मलाइजेशन हो गया, और जो 21 तारीख को पेपर आया उसी के लेवल में सभी को रखा जाएगा। नॉर्मलाइजेशन सबसे बड़ा फैक्टर है, वो लगेगा और सभी को इक्वल कर दिया जाएगा। तो वो चिंता नहीं करना कि सर इक्कीस को ईजी आएगा या हार्ड आएगा तो आप आज ही कैसे कट ऑफ प्रेडिक्ट कर रहे हो। तो वो तो दो दिन का एग्जाम हो चुका है, मेजोरिटी एग्जामिनेशन जो हो चुका है, अब सेवेंटी परसेंट लोगों का एग्जाम हो चुका है, बहुत कम लोग बचे हुए हैं, तो उनके लिए वो थोड़ी है कि वो ईजी डाल देंगे पेपर को और उनके लिए कट ऑफ डिसाइड करेंगे। अगर उनका पेपर ईजी आएगा तो या हार्ड आएगा, पर 21 तारीख के बराबर उनका एग्जाम कहेंगे कर दिया जाएगा नॉर्मलाइजेशन लगा के। तो इस चीज़ की आप लोगों को टेंशन नहीं लेनी। अब जो कट ऑफ की अगर बात करें तो कट ऑफ का एक जो रेंज रहने वाला है, देखिए एग्जैक्ट नंबर कोई नहीं बता सकता, एग्जैक्ट नंबर तो कोई नहीं बोल सकता कि 59 कट ऑफ जाएगी, 60 जाएगी एग्जैक्टली, ये कोई नहीं बोल सकता। एक रैंडमली नंबर उठाया जाता है, उस नंबर के आसपास कहीं दो या दो नंबर आगे पीछे आपकी कट ऑफ रहने के चांसेस रहते हैं। अब जो नंबर आप लोगों का रहेगा वो रहेगा 58 से 60 के बीच में, इन दोनों नंबर के बीच में आपकी कट ऑफ रहेगी। अब ये हो सकता है कि 60 से प्लस या माइनस दो हो जाए और 58 से प्लस या माइनस दो हो जाए।
दो या तीन नंबर प्लस हो सकते हैं, यानी पचपन तक आ सकती है, उधर सिक्सटी थ्री तक जा सकती है। ये एक जो है वो आप लोगों के रिव्यू पे ही हमारा जो डेटा तैयार किया गया है एक्सपेक्टेड कट ऑफ का और मोस्ट एक्सपेक्टेड का वीडियो है, तो आप लोगों के लिए डेफिनेटली ये कट ऑफ रह सकती है। अगर इनके बीच में आप लोगों के नंबर बन रहे हैं तो आप लोग मेंस के लिए प्रिपरेशन अपना स्टार्ट कर दीजिए। अगर इनसे आप लोगों के कम मार्क्स रह रहे हैं तो I B P S P O आपका चार तारीख को शेड्यूल है, उसके बाद आपका I B P S clerical schedule है बारह तारीख से, तो वो दो एग्जाम आप लोगों की और आगे आने वाले, उस पर आप लोग अपना हंड्रेड परसेंट फोकस दिखाइए और अपने जो जो कमियां रही है उनको आप लोग उजागर कीजिए और उन कमियों पर आप लोग अपना जो डेफिनेटली वर्क कीजिए, ताकि आने वाले जो एग्जाम है आपके I B P S P O, I B P S clerical दो बड़े एग्जाम है, तो वो कहीं ना कहीं आप लोग अच्छे एग्जाम निकाल के आओ और डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं दो हज़ार इक्कीस में एक एज ए बैंकर आप लोग सिलेक्टेड हो जाओ, ताकि जो दो हज़ार बाईस में होने वाली चीज़ें हैं सी ई टी वगैरह जो होगा या नहीं होगा उनसे आप लोग बच सकते हो और डेफिनेटली आप लोगों का नंबर अट्ठावन से साठ के बीच में रहने वाला है। तो डेफिनेटली यही कट ऑफ आप लोगों के एग्जाम के अंदर देखने को मिलेगी। ये जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है, O B C, S C, S T उन सभी की कट ऑफ इससे लोअर रहेगी, तो उन लोगों के लिए तो कहीं ना कहीं पचास से चौपन या पचपन इन इनके बीच में आपका नंबर कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। अब I B P S P O में बहुत कम कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है, सिर्फ छः लाख फॉर्म फिल हुए हैं I B P S P O के अंदर। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप जल्दी से इस एग्जाम को बोल के और अपने प्रिपरेशन पे I B P S P O के लिए लग जाओ। बाकी मेमोरी बेस्ड मॉक टेस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग फ्री अटैम्प्ट कर सकते हो। एक नंबर आप लोगों को मॉक टेस्ट मिलेगा ओली बोर्ड का, जिन्होंने ओली बोर्ड मॉक टेस्ट लगाया था डेफिनेटली एग्जाम के अंदर अच्छा करके आए हैं, चाहे एग्जाम हार्ड आया चाहे ईजी आया, पर वो लोग अच्छा करके आए हैं जिन्होंने ओली बोर्ड के मॉक टेस्ट लगाए हैं डेफिनेटली, क्योंकि ओली बोर्ड का लेवल सेम एग्जाम का लेवल होता है। तो आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I B P S P O के लिए स्ट्रेटेजी लेकर आ रहे हैं, I B P S clerical की डेट भी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को डाल रहा हूँ कि कौन कौन सी डेट को आपका एग्जाम होने वाला है। तो डेफिनेटली उन दो बड़े एग्जाम के लिए आप लोग तैयार रहिए। और इस एग्जाम में अगर किसी के अटैम्प्ट मैंने आप लोगों को बता दिया कि जो कट ऑफ है वो अट्ठावन से साठ के रेंज में रहेगी, प्लस दो प्लस या माइनस तीन आप लोग कर सकते हो। इसके बीच में अगर आप लोगों के मार्क्स कहीं ना कहीं बन जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप लोग मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट करो। अपना जीके जो वो साथ में रखो, क्योंकि मैथ्स मैथ्स आपकी आएगी वहाँ पे, इंग्लिश आप लोगों को आएगा, रीजनिंग मेंस के अंदर आएगी, आप लोगों का जीके जो सेक्शन है वो थोड़ा सा अलग रहेगा, तो उस जीके सेक्शन को आप लोग अपना जो है कहीं कहीं मेंटेन रखो, तो तीनों एग्जाम में आपके काम आएंगे। I B P S P O, S B P O, I B P S clerical, तीनों एग्जाम में जीके सेक्शन आपका काम आने वाला है। बेस्ट फॉर AffairsCloud आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। एस बी पी ओ मेंस को आठ जनवरी को होने की उम्मीद है, तो टाइम बहुत कम आप लोगों के पास S B P O mains के लिए, तो आप अपनी प्रिपरेशन को हंड्रेड परसेंट बना के रखें। Thank you दोस्तों, have a nice day.